देखिए आज ना फाइनल अकाउंट का हमने एक जीएसटी की क्लास लाइव लिया भी था और मैंने कंटेंट भी डाल दिया। उसमें हमने क्या सीखा था, उसमें हमने सिर्फ और सिर्फ ये पार्ट सीखा था, ध्यान दीजिएगा कि सर ये जो जीएसटी ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन होता है, इस जीएसटी का कैसे ट्रीटमेंट होगा, सिर्फ ये वाला पोर्शन हमने सीखा था, है ना। अब बच्चों का कहना था सर कई बार जीएसटी ना एडजस्टमेंट में भी आ जाता है, जैसे कि इस एडजस्टमेंट में है, तो इस जीएसटी को हम कैसे टेक केयर करें और कैसे हमें क्या करना है। तो पहले हमें समझना होगा, ये वाली जीएसटी तो हमें पता है, पहले हमें समझना होगा कि एडजस्टमेंट में किस किस चीज़ पे जीएसटी हो सकती है। तो सबसे पहले जीएसटी, जैसे कि मेरे पास यही गिवन है, दैट इज आप लॉजिक लगाना, देखो आप अगर दिमाग लगाओगे तो मुझे बताने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जैसे कि सपोज करो क्या गिवन है आपका, गुड्स, हम कह देते हैं रिटर्न या कह देते हैं यूज, ठीक है ना। गुड्स या रिटर्न हो सकता है या यूज हो सकता है। अब यूज कहाँ कहाँ हो सकता है, यूज होने के काफी सारे जगह हैं, जैसे कि आपका फ्री सैंपल, या फिर हो सकता है आपका चैरिटीज, या हो सकता है आप पर्सनल यूज, या फिर हो सकता है आपका और कहाँ यूज हो सकता है ये, आ, <clears throat> या फिर आप मेकिंग फर्नीचर वगैरह हो सकता है आपका, सैंपल हो गया हमारा, या फिर हो सकता है एसेट्स जो मेकिंग करते हैं। तो मैंने एडजस्टमेंट में जो कराया था आपको, जहां जहां यूज हो सकता है। अब होता क्या है जनरली, हमने जैसे ही गुड्स खरीदा, जैसे ही हमने गुड्स को परचेज किया, तो हमारा सौ रुपए के सामान पे अगर मैंने दस परसेंट का जीएसटी होता नहीं रेट मैंने बोल दिया दस परसेंट, तो हमारा जो इनपुट में आ जाएगा, ये इनपुट में शो होने लगेगा। अगर मैं आईजीएसटी लगा रहा हूं तो आईजीएसटी इनपुट में शो हो जाएगा कितने रुपए, दस रुपए। सिंपल सी बात है। लेकिन जैसे ही आप सामान को रिटर्न करोगे या फिर गुड्स का इस्तेमाल करोगे, तो एक तरीके से वो सामान आपके पास से चला गया। अगर आप यूज करते हो गुड्स का, तो ऐसे सिचुएशन में आपको नॉर्मल एज अ सेल्स मानना है उसको, क्योंकि आपके पास से तो सामान गया, एज अ नॉर्मल सेल्स मानना है, ठीक है। आप इसके अपोजिट साइड जीएसटी दिखा दोगे। सपोज करो मैं बोलता हूं कि मैंने चालीस रुपए का सामान एज अ फ्री सैंपल बांटा है, ये एडजस्टमेंट की बात है, तो चालीस परसेंट मैं यहां आउटपुट में दिखा दूंगा आईजीएसटी चार रुपए। कितना दिखा दूंगा मैं? चार रुपए। यानी चार रुपए हमने भले ही फ्री सैंपल में दिया, बट हम ये मान के चलेंगे चार रुपए सरकार को मुझे टैक्स देना है, इसके अकॉर्डिंग हमें लेके चलना है सारा का सारा, ठीक है ना। तो पहले हम क्या करेंगे, एडजस्टमेंट वाले पहले जीएसटी को नहीं फोकस करना, हम सबसे पहले जो जीएसटी का जैसे पहले हमने लेक्चर में देखा था, पहले क्लासेस में देखा था, वही हम कवर करेंगे। जैसे कि हमारे पास एक क्वेश्चंस भी गिवन है, तो मैं इस क्वेश्चंस को ही ले लूं। तो हम सिंपल क्या करते हैं, पहले क्या लिख लेते हैं हम, इनपुट, और फिर क्या लिख लेते थे हम, आउटपुट। यहाँ पे क्या लिख लेते हैं हम, सीजीएसटी, एसजीएसटी और तो सबसे पहले हम सीजीएसटी लिख लेते हैं। तो देखो इनपुट में दे रखा है आईजीएसटी आठ हजार क्वेश्चन में, सीजीएसटी तीन हजार और एसजीएसटी दे रखा है तीन हजार। अब आउटपुट उसके दूसरे साइड जाएं तो आउटपुट में दे रखा है हमें छह हजार, आईजीएसटी छह हजार, सीजीएसटी चार। अब नॉर्मली अगर हम देखें तो इन दोनों को सेट ऑफ करके हम बड़े आसानी से एक एंट्री बता सकते हैं कि भाई बैलेंस शीट में एसेट्स में जाएगा या लाइबिलिटी में। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चंस में क्या कहता है, अगर मैं आपको क्वेश्चन थोड़ा बड़ा करके दिखा दूं यहाँ, क्योंकि ऊपर का कोई काम है नहीं तो मैं क्वेश्चन बड़ा करके दिखा देता हूं आपको, ठीक है। ये लीजिए क्वेश्चन मैं यहाँ दिखा देता हूँ, इसी का एडजस्टमेंट पार्ट है। कहता है गुड्स कॉस्टिंग 6000 प्लस जीएसटी, यानी हमने एक गुड्स जिसकी कीमत 6000 उसके ऊपर GST were destroyed by fire insurance और कंपनी एक्सेप्टेड 3600 रुपए क्लेम। तो हमें जो एडजस्टमेंट करना है, गुड्स का कितने का कॉस्टिंग था सर, 6000, 6000 पे 12% का जीएसटी लगेगा। तो पहले तो आप कॉस्ट का एडजस्टमेंट करेंगे, परचेज से आप सिंपली माइनस कर देंगे 6000। जीएसटी को आपको अलग ट्रीट करना है, आपको इसको ऐड वैड करके कुछ नहीं करना। इसके बाद आप क्या करोगे, क्योंकि आपको 6000 में से कितने मिल गए, 3600 रुपए क्लेम कर लिया, तो बाकी इंश्योरेंस क्लेम के अंदर आप 3600 रुपए बैलेंस शीट के एसेट्स में ले जाओगे और जो बाकी बच गया वो प्रॉफिट एंड लॉस में लॉस बाय फायर के नाम से ले जाओगे। That is आपका कितने बच गए, 2400 रुपए। ये तो हो गया आपका जनरल ट्रीटमेंट जो आपने सीखा हुआ है। समझ में आई बात आपको। अब बात आ गई सर जीएसटी। अब जीएसटी आपके पास से गया तो एक तरीके से घट गया आपका, तो आप इनपुट में लेके बैठे हो और ये सामान क्या था, आईजीएसटी था। इनपुट में आप 12% यानी आप 720 रुपए इनपुट के अंदर ऐड करके बैठे हो, जो कि आपका अब इनपुट रहेगा नहीं। तो आपने क्या करना है, सिंपली इनपुट में पहले यहाँ 720 रुपए माइनस कर देना है।
अब आपका जो एक्चुअल इनपुट माना जाएगा वो ये माना जाएगा, क्योंकि जब हमने खरीदा था तो हमारा इनपुट बन गया, लेकिन अब वो सामान हमारे पास रहा भी नहीं, चला गया, चाहे किसी फॉर्मेट में गया हो, लॉस बाय फायर में गया हो या फिर सेल्स में जाता है, तब तो हम आउटपुट में दिखा देते हैं, लेकिन यहाँ आउटपुट में नहीं दिखा के यहाँ एडजस्टमेंट लगा देते हैं एक एंट्री की। ठीक है, फाइनली रिजल्ट वही होगा आउटपुट में भी लगाएंगे तो। अगले किसी के ऊपर और एडजस्टमेंट है नहीं है, तो हम सिंपली यहाँ पे सीजीएसटी देखेंगे तो 1000 सरकार को पेमेंट करना है और एसजीएसटी भी सरकार को 1000 पेमेंट करना है। और यहाँ पे अगर देखें तो 8000 माइनस सात सौ बीस रुपए, तो 8000 और माइनस सात सौ बीस रुपए और माइनस छह हजार, तो मेरे पास 1280 रुपए पॉजिटिव है, ये प्लस है और ये सभी क्या है हमारे माइनस है, समझ रहे हो। अब हमें नेट करना है, तो नेट पहले क्या करते हैं, इसमें से सीजीएसटी हटा दो 1000 रुपए, तो अभी भी कितने बच गए पॉजिटिव के 200। अब ये हटा दो 1000 रुपए, तो आपका अभी स्टिल जो नेगेटिव बच जाएगा माइनस में 2720 रुपए आपका नेगेटिव बचेगा, जो कि कौन सा नेगेटिव बचने वाला है सर, ये वाला। अब आप एसजीएसटी कह लो या सीजीएसटी कर लो, डिपेंड ये करता है कि पहले आपने किसको सेट ऑफ की साइड रखा। तो आप देखोगे बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में आपको नजर आएगा ये, अगर आप देखते हो तो बैलेंस शीट कहाँ गया इसका, क्वेश्चन नंबर कौन सा कर रहे थे हम, 24। अब देखो इसने सीजीएसटी और एसजीएसटी 360 और 360 ले लिया, लेकिन हम इसको 720 भी इकट्ठा लाइबिलिटी में ले सकते हैं। उन्होंने क्या करा, बराबर ही बराबर दोनों जगह से एडजस्टमेंट मार दिया। तो वो तो टोटली डिपेंड, कैसे बराबर बराबर माना, उन्होंने माना कि भैया 1200 है तो 640 रुपए हम इससे घटा देते हैं और 640 इससे घटा देते हैं बराबर। लेकिन आप बराबर ना करके आप डायरेक्टली कर सकते हैं, जो कि आपको लाइबिलिटी में मिल गया। आप इसकी जगह पे क्या एंट्री कर सकते हैं, मेरा जैसा आया सी सी जी एस टी, तो मैं ये, ये ना लिख के मैं सिर्फ एस जी एस टी और ये ना लिख के मैं 720 रुपये यहाँ पे लिख सकता हूँ, जो कि मेरे क्वेश्चन में आया है। समझ में आई बात आपको? पहले देखो, यानी अगर कोई भी चीज हमारे पास से, और जनरली हमारे पास से जो भी जीएसटी दे रखा होगा, पहले हमें देखना है कि इससे पहले क्या था, वहीं पे जाके उसको लेस कर देना है। ठीक है, चलिए एक आध और क्वेश्चन देखते हैं, एक दो और क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या है, 26 है। और जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होगा, जैसे मैंने कहा कि भैया परचेज से माइनस कर दो तो 7200 नहीं करना, 6000 ही करना है। यानी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में जीएसटी का कोई रोल नहीं रहेगा, हमेशा कॉस्ट से ही होगा। क्वेश्चन 24 के बाद 25 भी है क्या? 25 में नहीं है, चलो 26 में आ जाते हैं, अगर 26 में कह रहे हो।
ये लीजिए 26 ओमिटेड परचेज है और इसमें देख लेते हैं क्या क्या है जीएसटी में। चलिए इसमें काफी सारे पॉइंट्स में जीएसटी है तो हम हर एक पॉइंट को अच्छे से क्लियर कर लेंगे, ठीक है। तो मैं आपके सिर्फ तसल्ली के लिए एक काम करता हूँ, न्यू पेज पे इस क्वेश्चन को रख लेता हूँ सामने। हालांकि क्वेश्चन की ज़रूरत है नहीं, आपके पास किताब है तो, लेकिन फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट के पास बुक नहीं है, तो मैं सिर्फ क्वेश्चन रख रहा हूँ आपके सामने। ये थोड़ा साइज छोटा कर दूंगा, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आ जाइए, इसके बाद की कहानी ये है ना। चलिए, हालांकि मेरे इसका कोई काम नहीं है, आज मैं पूरा क्वेश्चन नहीं करा रहा। कुछ बच्चे सोच रहे हो कि सर पूरा क्वेश्चन करा रहे हो क्या, नहीं, मैं सिर्फ इसमें जीएसटी जीएसटी का पोर्शन देख रहा हूं। तो फॉर अबाउट के मैं यहाँ पे देखूं तो भैया जीएसटी है नहीं, लेकिन फिर भी क्या पता जरूरत पड़ जाए, इसलिए यहाँ लिख लेते हैं। सबसे पहले तो हमें जो जीएसटी का काम करना है वही करेंगे। क्या करेंगे हम, सबसे पहले हमने लिख लेना है इनपुट और आउटपुट। यहां पे हम लिख देंगे सीजीएसटी, फिर एसजीएसटी, और ये करोगे ना तभी आपका अच्छे से क्लियर हो पाएगा, नहीं तो कई बार मन में बच्चा करने का सोचता है तो गड़बड़ हो जाता है। तो मैंने तो लिख लिया। अब देख लेते हैं सर, आई आउटपुट में दे रखा है 5000 आईजीएसटी, इसके बाद दे रखा है आउटपुट में सीजीएसटी 2000, तो जनरली ये दोनों बराबर ही होता है। इसके बाद आउटपुट में एसजीएसटी भी दे दिया, इनपुट में हमें दे रखा है 3800 आईजीएसटी और 2100 और 2100, ठीक है। अब चलिए एडजस्टमेंट पढ़ते हैं। इसमें कोई भी जीएसटी का रोल नहीं है, इसमें भी कोई भी जीएसटी का रोल नहीं है, इसमें भी कोई भी जीएसटी का रोल नहीं है। यहाँ पे जीएसटी है, कहता है प्रश्न, आ, कहता है personal purchase amount rupees 600 had been include in the purchase day book. तो भैया मेरा जो परचेज है ये परचेज गलत है, जो भी अमाउंट था वो गलत है, उसमें से मुझे माइनस करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे पर्सनल परचेज है। The goods purchase from supplier whose business was situated outside state, और आउटसाइड स्टेट लिया मैंने, और जिसके ऊपर कितना हुआ हमारा 9% जीएसटी। तो समझो हमें परचेज को घटाना है, तो घटाना है और ये जीएसटी है, जीएसटी एप्लीकेबल। अब क्या कह रहा है, आउटसाइड ऑफ स्टेट, तो आपको क्लियर पता होना चाहिए कि किसकी बात कर रहा है, आईजीएसटी। तो 600 रुपए पे आपका 9% अगर ले लें हम तो 54 हमें यहां से माइनस कर देना है। समझ रहे हो बात, क्योंकि हमारा परचेज करते टाइम पे इनपुट बना, अब इनपुट बन गया लेकिन वो परचेज हमारा घट रहा है, तो जो चीजें बना था वही चीजें माइनस कर देंगे हम। क्लियर है। आगे और किसके ऊपर जीएसटी दे रहा है देखते हैं।
आगे कहता है इंटरेस्ट लोन पे है नहीं, इस पे है नहीं। हाँ, credit purchase invoice amount 400 has been omitted to the goods 4% SGST CGST। तो भैया आप क्रेडिट परचेज लिखना भूल गए, तो सिंपल सा एग्जांपल है, परचेज को तो आप 400 ऐड करिए अपने परचेज में और 400 रुपए दिखाइए क्रेडिटर में। 400 कित कहां दिखाना है, क्रेडिटर में। जीएसटी का फंडा तो अलग ही चलेगा, ठीक है। अब जीएसटी भी नहीं लिखा हमने तो कितना हम परचेज करने पे इनपुट लेंगे, 4% 4%, तो इसके ऊपर 4% कितना होता है हमारा 16 रुपए, तो यहां प्लस कर दीजिए 16 रुपए और यहां प्लस कर दीजिए 16 रुपए। यानी जो चीजें आपने कर लिया है और वो आपके पास पैसा इनपुट में जाना चाहिए वो ऐसे ऐड कर देंगे, और जो चीज चला गया उसे क्या कर देंगे, माइनस। ऐसा ही अगर परचेज रिटर्न हुआ तो आप यहां से माइनस कर देंगे, अगर आपका परचेज हो गया तो आप ऐड कर रहे हैं ना, तो परचेज रिटर्न माइनस, और ऐसे ही सेल्स रिटर्न हुआ तो यहां से माइनस कर देंगे आउटपुट में से, क्योंकि वो तो सेल्स मेरा रहा ही नहीं ना। अब आगे कहता है स्टॉक मार्च को दे रखा है व्हाटएवर। चलिए जीएसटी का आप कंक्लूजन निकालते हैं, क्या निकलता है सर, क्योंकि बहुत बच्चे कंफ्यूज हो रहे तो मैंने बताया, फिर मैं अलग से भी कुछ क्वेश्चंस लेके बताऊंगा। वैसे 2116 में से 2000 माइनस हो जाएगा ये, 2116 में से 2000 माइनस तो 116, ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव, और 3800 माइनस में 54 और माइनस 5000, ये नेगेटिव आ गया। कितने नेगेटिव आ गया, 1254 का, ठीक है। अब आप इसे सेट ऑफ तो कर ही सकते हो, तो ये दोनों सेट ऑफ होने के बाद भी आईजीएसटी बचेगा। तो अगर इन दोनों को सेट ऑफ भी कर दें हम, 116 और 116, तो 1022 रुपए ये बच गया। 1022 के सर कैसे बचा, हमने 1254 नेगेटिव में से पहले ये पॉजिटिव घटाया, फिर ये पॉजिटिव घटाया, और नेगेटिव पॉजिटिव ही एडजस्टमेंट होता है, कभी भी पॉजिटिव पॉजिटिव नहीं होगा एडजस्टमेंट। तो आप चेक करेंगे 1254 रुपए आपका कहां पे आ रहा होगा, ये आईजीएसटी के अंदर बैलेंस शीट में दिखेगा। तो बैलेंस शीट कहाँ है, चेक करो, 1022 हमारा कितना आ रहा है, हाँ मैं बारह ग्यारह सौ चौवन मैंने गलत बता दिया, 1022 रुपए कहाँ दिखेगा और आईजीएसटी के नाम से दिखेगा। तो आप क्वेश्चन देखिए, मैं पूरा दिखा देता हूँ क्योंकि एक बार में थोड़ा सा दिखाना पॉसिबल नहीं होता। क्वेश्चन कौन सा कर रहे थे हम, 26। तो 26 के बैलेंस शीट में आप देखिए आउटपुट जीएसटी पेबल 1022 रुपए। समझ रहे हैं कैसे करना है? अगर आप सबसे पहले तो आपको क्या समझ में आना चाहिए, जो पहली क्लास है बेसिक फंडा, अगर वो समझ में आ गया तो फिर वहां बस आपने एड लेस करके फाइनल कंक्लूजन निकालना है। और क्या जीएसटी का कोई फर्क हमारा परचेज सेल्स कहीं पड़ेगा? नहीं पड़ेगा भाई, वो तो आपको विदाउट जीएसटी ही करना है सब कुछ। जैसे कि आपका क्रेडिट परचेज में ओमिटेड इनवॉइस कितना लिख दिया इसने, आ, कहाँ गया कहाँ गया लाइबिलिटी, लाइबिलिटी ओमिटेड इनवॉइस में आपका दे दिया इसने, पहले परचेज होगा ना यहाँ पे, अगर आप देखेंगे तो ये परचेज जो था हमारा चार सौ रुपये। अब एक चीज और देखिए यहाँ पे, एक चीज और देखिएगा, और यहाँ पे आपको चार सौ बत्तीस रुपये लिखा है। क्यों लिखा है? क्योंकि हमें चार सौ बत्तीस सामने वाले की लाइबिलिटी देनी है, ठीक है ना। तो देखो कॉस्ट में तो आप कॉस्ट के हिसाब से चलोगे, लेकिन किसी को लेना देना समान होगा तो वो टोटल जीएसटी सही है। और ये बत्तीस रुपए का आपने बेनिफिट भी ले लिया माइनस करके। अब दो जगह एंट्री जाती है क्रेडिट, तो यहाँ पे आपने क्या कर दिया क्रेडिट, और यहाँ पे आपने देखो क्या कर दिया, अगर इनपुट में जोड़ दिया तो इनपुट डेबिट होता है, तो यहाँ पे क्या कर दिया आपने डेबिट। कितने डेबिट कर दिए, सोलह सोलह बत्तीस, तो एंट्री क्या हो गया हमारा, मैच हो गया, ठीक है। इसके बाद कौन सा क्वेश्चन है? कोई भी क्वेश्चन ही नहीं है, दो ही है, होना तो चाहिए, एक भी नहीं है, देख लो, ठीक है। किसी को डाउट यहाँ पे? Sir previous year paper, previous year का पेपर मैं सॉल्व कर दूंगा और उसको मैं पूरा समझा दूंगा। आठ और नौ को पेपर सब सिद्धार्थ टेन ईयर में प्रीवियस ईयर जीएसटी क्वेश्चन भी नहीं आया, एक भी क्वेश्चन नहीं आया। तो देखिए अब, अब वो तो डिपेंड करता है, देखो हमें करके तो सारा ही जाना है, अगर प्रीवियस ईयर नहीं आया तो जरूरी नहीं है कि इस बार नहीं आएगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि अब बचे कितने दिन है, दो तारीख हो गए, हमारे बचे हैं सात दिन, सात भी क्यों, पांच दिन। तो नाउ जिसके पास पांच दिन बचे हैं, मैंने जिस दिन से प्लान बनाया था फाइनल अकाउंट का, किसका मैं बात कर रहा हूं सर, फाइनेंशियल अकाउंट का, मैं फाइनल अकाउंट पे आ गया, फाइनेंशियल अकाउंट कौन सा, हम फाइनेंशियल अकाउंट की बात करते हैं। तो सर प्रैक्टिकल का पता नहीं चल पाएगा ना। Financial account sir, financial account में आपके लगभग लगभग मैं अगर मानूं तो तीन दिन हो गए ना पेपर, तीन से चार दिन हो गए, कितने दिन हो गए, तीन से चार दिन निकल गए हैं। तो मैं अगर मान के चलूं तो आपने फाइनल अकाउंट पूरा कर लिया, ठीक है, सब कुछ मैंने भी करा दिया और आपने भी कर लिया। दूसरा, मैं ये मान के चलता हूं कि आपने इन्वेंट्री भी कर लिया, अब जिस बच्चे ने नहीं करा यू हैव टू डू, बहुत जल्दी करना है, फास्ट फास्ट, ठीक है। तीसरे नंबर पे मैं ये मान के चलूं कि आपने अगर नहीं किया तो आपकी लापरवाही है, फिर तो आप डेप्रीशिएशन कर लेंगे, ठीक है, ये कर चुके हो। अब बाकी आपके क्या रह गए सर प्रैक्टिकल चैप्टर, आपके रह गए लीज। कुछ बच्चे से बात होती है तो वो कहते हैं सर मैं सोच रहा हूँ लीज छोड़ दूं, क्वेश्चन चॉइस में आता है, तो चॉइस के चक्कर में मत पड़िए, करके जरूर जाना है। लीज के बाद आपने फिर क्या करना है सर, और ब्रांच के अंदर मैंने बुक के लगभग लगभग सारे ही क्वेश्चन हो गए थे, लगभग लगभग सारे हो गए। तो जो बुक के अंदर क्वेश्चंस मैंने करवाए हुए हैं वो इनफ है। मैं कल मेरे पास थोड़ी सी टाइम मिलेगी तो मैं कल क्या करूंगा, उसमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, उस पर स्टार मार्क लगा दूंगा, ताकि आप जो वीडियो में देखोगे तो आपको पता लग जाएगा हाँ भाई ये वाले क्वेश्चन तो करने ही है। आप ऑफलाइन वालों को तो मैं वैसे ही बता दूंगा। इसके बाद ब्रांच के बाद डिपार्टमेंटल, ठीक है। अगर इसके बाद देखा जाए तो एक अकेला चैप्टर हमारा बचता है जिसको मैं शुरू से ही अवॉइड कर रहा हूं, दैट इज एनपीओ। कुछ बच्चों ने एनपीओ कर लिया हो, कुछ बच्चों ने नहीं किया हो, तो एनपीओ का मैंने वीडियो डाली हुई है बेसिक सा, तो मैं एनपीओ को ऐसा करूंगा ना तीन से चार दिन में पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट कराऊंगा, ठीक है, जो कि आपके ऊपर ऊपर टेंटेटिव, अगर मान लो पेपर बहुत टफ आ गया तो आप कर पाओगे। वैसे वीडियो डाली हुई, आप पहले वो वीडियो देख लेना, और उस वीडियो को मैं भी एक बार गो थ्रू करूंगा कि इस वीडियो में कहां तक कराया, फिर टफ टफ सारे क्वेश्चंस कर लेंगे। एक एनपीओ को तो मैं भी थोड़ा सा क्रॉस लगा देता हूं। तो ये चैप्टर आपके टोटल के टोटल अगर देखो तो क्या इसके अलावा भी कोई चैप्टर है हमारे? नहीं, थ्योरी नहीं, प्रैक्टिकल की बात कर रहा हूं। क्या इसके अलावा कोई प्रैक्टिकल चैप्टर है? नहीं है। तो एफए का तो सिलेबस बहुत कम है, और यू वो क्यों कम है? क्योंकि आपको टाइम भी कम ही मिला है। तो ये चैप्टर है, देखो इसके अंदर से इन्वेंट्री, आप यकीन मानना कि आप इन्वेंट्री कितने दिन में कर लोगे बताओ? एक दिन में हो जाना है। लीफो फीफो दो क्वेश्चन मैंने कराए थे और मैंने भी जल्दी कराए थे। इसके बाद सर डेप्रीशिएशन आपको पुराना याद ही है, बस चेंज मेथड एक रिवैल्यूएशन वाला पार्ट आ जाता है, तो इसको थोड़ा फोकस करना है कैलकुलेटिव। फाइनल अकाउंट आप इलेवन से कर ही आ रहे हो, तो ये वो चैप्टर लिखे हैं जो बहुत सिंपल है, जिसपे आपका बहुत अच्छे से पकड़ बन सकती है। हाँ, लीज चैप्टर न्यू है, लेकिन इसमें भी कुछ नया, बस इसका मैं एक क्वेश्चन और करा दूंगा जहां पे इम्प्लिसिट रेट निकालते हैं, ठीक है ना। इसके बाद ब्रांच चैप्टर और डिपार्टमेंटल आपके लिए दोनों न्यू है, जिसमें डिपार्टमेंटल तो आसान है, इसमें बस आपको स्टॉक रिजर्व अच्छे से निकालना आना चाहिए और कुछ भी नहीं है ट्रेडिंग पी एंड लिए। और ब्रांच अकाउंट भी आप देखो ना, परसेंटेज पता होना चाहिए कि कॉस्ट प्लस जीपी क्या होता है, और दोनों मेथड का आपको फॉर्मेट पता होना चाहिए कि क्या है, और एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो ये ये है। अब जो मैं अगला जो आपको रिकॉर्डिंग देने वाला हूं, दैट इज मैं देने वाला हूं, कल मैं रिकॉर्डिंग करूंगा ए एस आपको नाइन मिल जाएगा, ए एस नाइन पहले दे देते हैं पूरा ओवरव्यू, ठीक है ना। और मैं टेन ईयर के अंदर से भी जितने थ्योरी हैं मोस्ट प्रॉब्ली वही थ्योरी आएंगे। तो टेन ईयर के सारे थ्योरी एक बार मैं पूरा बता दूंगा आपको कि हाँ ये थ्योरी में ये आया था, ये थ्योरी में ये आया था, तो सबको बता दूंगा मैं। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? तो अभी जिसका पेपर अभी सैटरडे को है कुछ बच्चों का, तो वो सैटरडे की भी तैयारी करे, ये भी करे। जिनका एफए का है तो आप मान के चलो कि आपका डेट तो एक्सटेंड हुआ नहीं, तो अब तो आज तो पेपर था आपका, मेरे ख्याल दो को ही था ना पेपर पहले, जब डेट एक्सटेंड नहीं हुआ पहले तो दो को ही था मेरे ख्याल, है ना। तो आज आप पेपर दे के आ रहे होते हैं, ठीक है ना, तो वो समझो कि एक्सटेंड हो गया तो आप रिलैक्स बैठ गए, और अगर यही एक्सटेंड नहीं होता तो आप सब कुछ कर चुके होते। तो इस बात को ध्यान रखना कि आप ये चीजें कर चुके हो, नहीं करा तो आप कर लीजिए। कोई बच्चा, ज्यादातर बच्चे बोलते हैं सर थ्योरी, भाई अकाउंट्स में थ्योरी क्या ट्वेल्थ में थ्योरी आई थी आपके अकाउंट्स में? नहीं आती, सारा प्रैक्टिकल सेम यहाँ प्रैक्टिकल रहेगा। थ्योरी जो आएगा वो थ्योरी मैं एक बार लिख के या फिर मैं ओवरऑल पूरे पीडीएफ को बता दूंगा कि भाई ये थ्योरी इंपॉर्टेंट है, ये कर लीजिए, ये मोस्ट एक्सपेक्टेड थ्योरी है, उस हिसाब से कर लीजिए। इस बार के du के पेपर मैंने देखे हैं कि ज़्यादा मुश्किल नहीं आ रहे हैं, जितने भी पेपर हो रहे हैं, कल भी पेपर था, आज भी एक पेपर था, जितने क्वेश्चन थर्ड सेमेस्टर में कराए हुए थे वैसे ही है, तो इतने टफ क्वेश्चन नहीं आ रहे। बशर्ते अब आपके ना प्रैक्टिस की वो हो गई है कि आप बहुत ज़्यादा देख देख के करते हो क्वेश्चन, सबका सोल्यूशन देख रहे हो, तो एक बार प्रैक्टिस जरूर करो, बिना देखे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की कोशिश करो तो एग्जाम में आपका ताकि परफेक्ट हो पाए। और कैलकुलेटर यूज़ करना, नहीं तो फिर वही दिक्कत होगी, अभी मोबाइल पे हैबिचुअल हो जाओगे, मोबाइल से यूज़ करोगे, एग्जाम के अंदर कैलकुलेटर आएगा तो फिर वहाँ स्पीड नहीं बन पाएगा। तो एक कॉमन कैलकुलेटर और अभी से पाँच छः दिन उसी को इस्तेमाल यूज टू करना चालू कर दो। और कैलकुलेटर एग्जाम में अलाउड है और सिंपल कैलकुलेटर ले जाना अलाउड है। ये रहा कैलकुलेटर, इस टाइप का कैलकुलेटर आपके एग्जाम में अलाउड हो जाएगा, जिसके अंदर कोई साइंटिफिक ना हो, जिसके अंदर मैथमेटिकल साइंटिफिक होते हैं, sine theta, cos theta, present value, बहुत सारी चीजें, टैक्स, ये अलाउड नहीं करते। सर ए एस नाइन में प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी है या थ्योरी ओनली? देखो A S nine, A S four, A S twenty six purely theoretical है, लेकिन मैं थोड़े थोड़े प्रैक्टिकल भी बता दूंगा, अगर आ गया तो कर दोगे आप, ठीक है, क्लियर है। तो मैं जीएसटी के और भी क्वेश्चन जो पिछले पेपर में आया हुआ है और मैंने भी डाला हुआ है, और थोड़े बहुत इधर उधर से ढूंढ के मैंने अभी जीएसटी का जैसे बताया, और भी कुछ प्रैक्टिस बता दूंगा। अब मैंने पूरा क्वेश्चन नहीं कराया, पूरे क्वेश्चंस में मेरे कराने लायक चीज नहीं था, एडजस्टमेंट वही है, और जो जो चीजें होंगी वो मैं करवाता जाऊंगा जीएसटी में, ठीक है। चलिए, किसी बच्चे का कोई डाउट जो लाइव में है, लाइव क्लास में जितने स्टूडेंट है, किसी का कोई डाउट है तो बता दीजिए एकदम फटाफट से। बिजनेस लॉ का कब पेपर है?
24 जैन को है, उसके अंदर अमेंडमेंट देखो जो थोड़े बहुत। सर बिजनेस लॉ की मैं क्लास क्यों रखूँगा, मैं रखवाता हूँ टीचर से फिर बिजनेस लॉ की, ठीक है। तो चलिए प्रैक्टिस पे फोकस करिए, फाइनल अकाउंट करा दिया है, अभी दो क्वेश्चन बताए ना, घर जाते ही या जो बच्चे हैं अभी फटाफट से पूरा सॉल्व करके देख लें, वो मैं इंपॉर्टेंट बता दूँगा क्या पैटर्न है, कैसा एग्जाम आएगा, ठीक है ना। तो चलिए मिलते हैं। बच्चे कह रहे हैं सर कल है लॉ का एग्जाम, आपका हर्ष कौन सा रेगुलर कॉलेज है या क्या है? कॉलेज पीजीडीए ऑनर्स प्रोग्राम, वहाँ तो ऑनर्स के बच्चे ज्यादा हैं। तो कल लॉ का पेपर है। अब तो देखो मुझे प-, पता भी नहीं था, मैं थोड़ा बहुत स्ट्रेटेजी बता देता आप लोगों को, फिर भी मैं बता दूँ, कोई भी थ्योरी सब्जेक्ट उठा लो, कोई भी, कोई भी थ्योरी सब्जेक्ट उठा लो, अगर बिजनेस लॉ की आप बात कर रहे हो ना, टेन ईयर करिए और कुछ नहीं करना, पिछले चार सालों का आपने पेपर करना है, बस चार से पांच साल का, उससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। अभी मैं ज्यादा टिप्स नहीं दे सकता क्योंकि कल पेपर है, कल का कुछ क्वेश्चन पेपर आएगा। पिछले चार साल का भी आप रिवाइज करिए, अच्छे से पढ़ लीजिए। और दूसरी बात, लॉ में सेक्शन लिखना जरूरी नहीं है। कई कुछ बच्चे सोचते हैं यार सेक्शन लिखना है और बहुत सारे सेक्शन मत लिखिए। और लॉ में कभी भी बिल्कुल एज इट इज लॉ का लैंग्वेज लिखना भी जरूरी नहीं होता, इन बातों को समझ लीजिए। सिंपल आपके कॉमन लैंग्वेज में आपको लिखना है, बस आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, क्या पूछा और क्या जवाब देना है। सेक्शन अगर बहुत हंड्रेड परसेंट श्योर हो तो ही लिखना आप, ठीक है। तो अभी तो खैर आप जितना आपने तो पढ़ ही लिया है, कल एग्जाम है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कल की क्लास देखते हैं, कल रख लेंगे एक क्लास और उसके हिसाब से मैं थोड़ा-थोड़ा आपको बताता जाऊँगा, बस आप उसके हिसाब से करते जाइए। चलिए गुड नाइट, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जो डाउट होगा ना, एक न्यू नंबर दे दिया गया है एफए के लिए, आप प्लीज उस नंबर पे डाउट शेयर करिए ताकि जल्दी से जल्दी हो जाए।